सुशील जी, हिम्मत है ना तो आप अपने बालू माफिया के खिलाफ और अपने पार्टी में अपराधियों के खिलाफ बात करिए। नित्यानंद यादव जी पर 12 मर्डर केस हैं या नहीं? गिरिराज सिंह जी पर 420 से लेकर के 8 केस हैं या नहीं? जिस मिश्रा होम मिनिस्टर का बेटा किसान पर गाड़ी चढ़ा दिया उस पर 9 मर्डर केस है या नहीं?
तो बिहार में जो सरकार।
लेकिन जब आनंद मोहन जी BJP के साथ थे तो ठीक, बबलू सिंह BJP के साथ थे तो ठीक, और आनंद मोहन जी उधर चले गए तो बेठीक। बारे वाह, आनंद सिंह नाच करवाते थे तो ठीक, और आनंद सिंह आज उधर है तो बेठीक। जो लोग सत्ता में थे और जो लोग सत्ता में आए हैं और जो नया बिहार की कल्पना करते हैं, उनको कहिए कि पहले मोतिहारी को अकेले सुधारो।
ठीक लोगो पड़ जाता।
महात्मा गांधी पश्चिमी चंपारण की आज़ादी, नीलगाय या चंपा वाल्मीकि। तो यदि बिहार की आज़ादी चाहते हैं तो दो ही जगह से शुरू करें, स्मगलर मुक्त, गन्ना क्राइम मुक्त, जमीन माफिया मुक्त, शराब माफिया मुक्त, ड्रग्स माफिया मुक्त। ये जितने माफिया हैं इनसे पहले कहिए कि वो हमको लड़के दिखा दे, एक नाम लेके दिखा दे। जो लोग अपने को कहते हैं ना कि मैं बिहार मुक्त करूंगा, तो उनको बोलिए एक अपराधी का नाम लो और एक नेता का नाम लो कि अपराधी के साथ कौन कौन इन्वॉल्व है। और मैं कह रहा हूं, मैं ढाका से शुरू करता हूं। ढाका के विधायक के भाई कंप्लीट इन्वॉल्व हैं ड्रग्स से लेके सब चीज। और मैं संपत्ति की जांच चाहता हूं कि इतना पैसा कहां से आया। मैं इस इलाके के सभी एमपी एमएलए के 20 साल पहले क्या संपत्ति थी, 20 साल के बाद क्या संपत्ति है, मैं जांच चाहता हूं। पहली बार यहाँ के विधायक किसी के घर पर गए, कोरोना में नहीं निकले। एक विधायक यहाँ शायद गन्ना मंत्री थे, उन्होंने अगले बार नरेंद्र भाई मोदी जी को दूध का चाय पिला रहे थे इसी मिल से। हम जानना चाहेंगे कि 2 आत्महत्या हुई, कितने मौतें हुई और लगभग जमीन और लगभग फैक्ट्री यहाँ से टूट गई, बिक गई।
प्रेस वाले।
सुशील जी, हिम्मत है ना तो आप अपने बालू माफिया के खिलाफ और अपने पार्टी में अपराधियों के खिलाफ बात करिए। नित्यानंद यादव जी पर 12 मर्डर केस है या नहीं? गिरिराज सिंह जी पर 420 से लेकर के 8 केस है या नहीं? जिस मिश्रा होम मिनिस्टर का बेटा किसान पर गाड़ी चढ़ा दिया उस पर 9 मर्डर केस है या नहीं?
तो बिहार में जो सरकार
कारावास या फांसी, अपराधी का जगह जेल नहीं है। और अपराधी का नेता से चोली दामन का जो संबंध है और राजनीतिज्ञों से, राजनीति की सत्ता अपराध और अपराधियों के चोली दामन से संबंध है। बिना अपराध अपराधी माफियाओं के सत्ता मिल ही नहीं सकती। हम एमपी एमएलए बन ही नहीं सकते।
कैबिनेट का विस्तार।
अधिकारी सोसाइटी बगल में रह करके लड़ने की हिम्मत नहीं जुटाता है। इतना मर्डर हुआ, एक बार भी उस बच्चे की मौत हो गई, सोसाइटी लड़ा। पूरा समाज माफियाओं के साथ खड़ी हो जाती है, नेताओं के साथ। इन नेताओं का विरोध कर दे समाज, इन्हीं नेताओं को समाज सबसे ऊंचा कुर्सी देता है। शादी में, श्राद्ध में, मुंडन में सोसाइटी अपराधियों को शेल्टर देती है कास्ट के आधार पर। सोसाइटी खाली गाली एसपी और दरोगा के लिए नहीं है सर। पूरा पैसा इन्वॉल्व किसका है चाहिए?
सरकार।
कौन नरम दिख रहा है सर? मैंने कहा कि आनंद मोहन जी BJP के साथ थे तो ठीक, आनंद मोहन जी को घर नहीं जाना चाहिए था। हमसे पूछिएगा तो हम बोलेंगे, लेकिन जब आनंद मोहन जी BJP के साथ थे तो ठीक, बबलू सिंह BJP के साथ थे तो ठीक, और आनंद मोहन जी उधर चले गए तो बेठीक। बारे वाह, आनंद सिंह नाच करवाते थे तो ठीक, और आनंद सिंह आज उधर है तो बेठीक। ये सर मतलब BJP में जो गया गंगा स्नान कर लिया, और जो BJP पे से नहीं निकला वो जमुना स्नान कर लिया। सर पत्रकार जी लोग, मैं पैर पकड़ता हूं, हमसे पूछना चाहते हैं ना तो मैं तो कह रहा हूं यहां के सब एमपी एमएलए के बारे में क्यों नहीं सर लिखते हैं? हिम्मत तो करिए कि जहरीली शराब बंद कर दो। और जब 15 करोड़ रुपया का वसूली कर ही रहे हैं शराब पीने वालों से, तो फिर 4000 करोड़ रुपया की रेवेन्यू क्यों खत्म कर रहे हो?
70% टैक्स बढ़ा दो और मोतिहारी में मात्र 4 जगह शराब को खोलो, वो भी 3 स्टार होटल में, रोड पे नहीं, स्कूल मंदिर में नहीं, ब्लॉक में एक जगह। रिव्यू करिए ना, हम तो आग्रह करेंगे। ड्राई स्टेट गुजरात था, 25 लोग मरे, शराब चल रही है ना, तो हम तो रिव्यू का आग्रह करेंगे। हम सलाह नहीं दे सकते नीतीश जी को, बड़े लोग हैं।
अपराध और अपराधियों पर नकेल।
जात का अपराधी फ्री और जिससे दुश्मनी वो अपराधी मारो। अपराधी कास्ट के आधार पर या अपराधी अपराध के आधार पर। जोगी जी का मॉडल कास्ट आधार पर, अपराध के आधार पर नहीं है। यदि हरिशंकर तिवारी से दुश्मनी थी उसके अपराधियों को पहले मारो। कोई एक जो जोगी जी के स्वजातीय हैं उसमें से किसी एक क्रिमिनल का नाम बता दो जिसको वो मारे हो, किसी एक, किसी एक।
पप्पू मॉडल के।
पप्पू मॉडल सुनिएगा, पंकज कुशवाहा का जो मर्डर हुआ उसमें अवधेश राय की बेटी से उसका लव था, जादव थे। सबने कहा जादव की बेटी है, पप्पू यादव चले गए पप्पू पंकज कुशवाहा के लिए। पप्पू मॉडल ये है, समझे? पप्पू मॉडल इसको कहते हैं।
अपराध।
पप्पू मॉडल कहते हैं कि जस्टिस जस्टिस है, कास्ट पर आधारित बलात्कार का मूल्यांकन नहीं होगा, धर्म और मजहब पर आधारित हत्यारे का मूल्यांकन नहीं होगा। वो है, हमने अपने नेताओं से साफ क्लियर कहा कि जाकर के आप देखिए सर, कल मर्डर हुई, पप्पू यादव आज आपके पास हैं कि नहीं है? और यहां के विधायक 11 दिन के बाद भी आज जब पप्पू यादव का सुना हम आ रहे हैं तब गए, इसके पहले कब गए सर? किसी मर्डर में उसका नाम बता दो सर, सिंगल मर्डर में नाम बता दो, सिंगल मर्डर चैलेंज करता हूं। और जब यहां गए तो फिर वहां क्यों नहीं? जब यहां गए तो फिर आरटीआई में क्यों नहीं? जब यहां गए तो कैप्टन में क्यों नहीं? जब यहां गए तो निषाद के प्रमुख में क्यों नहीं? जब यहां गए तो रामगढ़वा क्यों नहीं? जब यहां गए तो बाबा के मर्डर में क्यों नहीं? नेता पदाधिकारी सर, इसके पहले हम 40 बार आ चुके हैं ना।
बिहार में तो सरकार बनी है नहीं।
रामगढ़वा में हत्या हुई थी तो सरकार कौन सी थी? कैप्टन की हत्या हुई थी तो सरकार कौन सी थी? आरटीआई की हत्या हुई थी तो सरकार कौन सी थी? उप एक्स प्रमुख निषाद की हत्या हुई थी तो सरकार कौन सी थी? बाबा की हत्या हुई थी तो सरकार कौन सी थी? उप प्रमुख की हत्या हुई थी तो सरकार कौन सी थी?
सवाल सरकार का, इस सरकार उस सरकार का नहीं है। सवाल है अपराध और अपराधियों को सिस्टम मारती क्यों नहीं है और नेता अपराधियों का नाम लेता क्यों नहीं है, अपराधियों को नेता बैठाता क्यों है, तवज्जो क्यों देता है, और एसपीडी ट्रायल क्यों नहीं होती है। 4 सीट केस से 4 सीट में अपराधियों का नाम कौन निकालता है, किसके कहने पर? या तो पैसा से या तो नेता के फोन से। और सर जज साहब 3 महीना के अंदर बेल कैसे दे देते हैं? आप तो अब कोई बचा ही नहीं। मैं उनकी बेटी की नौकरी की मांग अभी उठाया हूं, एसआईटी से जांच की मांग किया, और टाउन में जो मर्डर हुए इसमें भी मैं एसआईटी की जांच की मांग करता हूं। और मैं भगवान, अब मुझे लगता है कि मैं भगवान से प्रे करूंगा या मोतिहारी बेतिया को कोई बचा ले। पत्रकार जी, कब कौन किसको मार देगा? मात्र 2000 से 5000 के बीच में मर्डर। कोरेक्स 2 बोतल इधर से उधर पहुंचा दीजिए, 2000 रुपया दीजिए, एक कट्टा दीजिए, मर्डर। 5000 से ज्यादा मर्डर की अब औकात नहीं है। आप लोग जिंदा हैं, भगवान भरोसे समझिए। जितना देर चल रहा है समझिएगा किस्मत के भरोसे चल रहा है।
किसको दोषी मानते हैं सर?
हमको 40-35 साल पहले हमको पकड़ौआ बिहार में हम गए थे देखने, उसमें हमको 5 महीना रख दिए, और बलात्कारी और अपराधी मर्डरर को 3 महीना से ज्यादा नहीं। हम चैलेंज करते हैं, चैलेंज, और हम आग्रह करेंगे नीतीश जी से कि नीतीश जी सब काम छोड़ के सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर, आप जीप लाए, घर बनाए, लेकिन उसके मूवमेंट कुछ नहीं है। सबसे पहले अपराधियों को चिन्हित करके एसपीडी ट्रायल करके फांसी की सजा या आजीवन कारावास। सरकार का डर होना जरूरी है। और जिला का सारा पदाधिकारी, नेता पदाधिकारी मिलकर के माफियाओं के साथ स्मगलिंग का काम करता है, दारू का काम करता है, दवाई का काम करता है, ड्रग्स का काम करता है। सारे लोग, मैं सारे नेताओं की संपत्ति की जांच आर्थिक अपराध से चाहता हूं।
40 सालों में जो जो नेता एमपी एमएलए बने और जो जो पदाधिकारी पश्चिमी चंपारण पूर्वी चंपारण में पोस्टेड हुए, उसकी पूरी संपत्ति की जांच। जिसके पास साइकिल नहीं था उसको 20 करोड़ और 100 करोड़ की संपत्ति कहां से आ गई? इतना बड़ा बड़ा घर कहां से आ गया? यदि अपराध और अपराधी को मिटाना है तो शराब से और स्मगलिंग से जो जो पैसा कमाए उसकी संपत्ति सरकार छीने।
क्या बिहार में शराबबंदी?
उन्होंने कर दिया मंदिर में। उसके बाद अभी टाउन में एक छोटे से जमीन का काम करने वाले को 6 गोली मारा। बगल में एसपी और सब कुछ है। अरेराज में डीएसपी का 300 मीटर पर घर है। उसके पहले उसके भाई को मार दिया गया था। यस, यदि मैं सवाल पूछूंगा तो कुछ लोगों को पेट में दर्द हो जाए। कितने हत्या में, कितनी घटना में राधा मोहन सिंह जी गए, कितने मर्डर और हत्या में संजय जायसवाल जी गए, कितने हत्या और मर्डर में शिवहर की सांसद गई, कितनी इसके पहले मर्डर हुई जिसमें लोकल विधायक आज तक गए हों, सिंगल नाम बता दीजिए। आप स्मगलर का पैसा खाइए, अपना चोरी किया हुआ पैसा इन्वॉल्व कीजिए ठेकेदारों में, बोल्डर में, और सारे अपराधियों को संरक्षण दीजिए। रामगढ़वा में वही हुआ, कैप्टन में पप्पू यादव आया तब हुआ, आरटीआई में वही हुआ, निषाद के पूर्व प्रमुख में वही हुआ, पूर्व उप प्रमुख में यही हुआ। क्रिमिनल दिल्ली से लाए गए, मेरा नाम दिया हुआ था वो, मैंने नाम दिया था पदाधिकारी, और वो जेल से वसूली करता, और फिर दो दो हत्या, रक्त रंजीत रक्त चरित। हिम्मत है नेताओं को तो पहले एक काम करो ना, मिलकर के माफियाओं के खिलाफ जंग लड़ो, सारा काम छोड़ दो। पत्रकारों पर हमला, कल हम कहां थे? प्रभात खबर के पत्रकारों को जहां गोली मार दी गई, सेमतुल्ला में थे। उस परिवार को खाने तक के लिए कुछ नहीं था। सरकार की जिम्मेदारी थी 20 लाख रुपया देना, पप्पू यादव को देना पड़ा। परसों थे हम पप्पू पंकज कुशवाहा के यहां, 4 बहन के बाद एक बेटा हुआ और दबंगों ने सिर्फ प्यार करने के कारण उसको जिंदा लटका के मार दिया दिन में। एक आदमी बोलने वाला नहीं। लगातार चौथे स्तंभ, मैंने तो कहा ये मारना है तो अखबार के बड़े बड़े मालिक, जो बड़े बड़े चैनल के मालिक हैं, उससे लड़ो ना, जिसके पास जीने और खाने के लिए दैनिक वेतन नहीं होता है पत्रकार के पास, वो तो अपना काम करता है जिंदगी जीने के लिए। आप उसकी सुरक्षा की व्यवस्था करिए, उसके मरने के बाद पेंशन की व्यवस्था करिए, 20 लाख रुपया सरकार मुआवजा दे। एक एमपी एमएलए बेतिया महाराज की जमीन में जमीन माफिया और यहाँ के सीओ, डीएसएलआर, एडीएम कर्मचारी के साथ इन्वॉल्व क्यों है?
ठीक है, ठीक।
एक एक लीडर का पैसा नेपाल बॉर्डर पर क्यों लगा हुआ है? सबसे ज्यादा सिंचाई का पैसा यहाँ के नेताओं ने बोल्डर में, पत्थरों में क्यों कमाया? झील से कितने पैसे कमाए? और जिस पश्चिमी चंपारण की आजादी की बात गांधी किए थे, तो भैया अंग्रेजों के समय हमारे मिनरल्स पर, हमारे खेती पर ध्यान जरूर थी, लेकिन मेरी तहजीब, मेरी संस्कृति, मेरा इतिहास, मेरे भूगोल पर और मेरे सम्मान पर चोट नहीं था। सबसे ज़्यादा जब से पॉलिटिकल सिस्टम आया, मैं कितना मर्डर मैं आपको गिनाऊं। कल कोर्ट में जब मर्डर बहुत क्लियर यदि आप लोग छापेंगे तो मैं बोलूंगा, उससे ज्यादा सुरक्षित स्थान क्या होगा? विधानसभा में विधायक पीटे जाते हैं जूता चप्पल से, उससे ज्यादा बड़ा मंदिर क्या होगा? और मोतिहारी के सेंट्रल जेल, बेतिया इस इलाके के जेल से पैसा वसूली जाती है। पहले मर्डर करते हैं, फिर जेल जाते हैं और वहां से रंगदारी बाजार की वसूली जाती है। टेंडर में दखल दिए जाते हैं। आरटीआई की हत्या हुई, उसमें उसके बच्चे आत्महत्या कर लिए, उसमें किसको पता नहीं है कि कौन दरोगा, कौन सीओ और कौन कौन नेता इन्वॉल्व है। क्या कारण है एक बार भी किसी नेता ने अभी तक उसकी मदद करने की कोशिश नहीं की?